हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ दिवाली स्पेशल या करवा चौथ, कोई सा भी त्यौहार हो उस पर बहुत ही फेवरेट एकदम सिंपल स्टाइल की केसर बर्फ़ी। इतना आसान तरीका आपको हंड्रेड परसेंट नतीजा मिलेगा। बिना फेल होने वाली रेसिपी है। बहुत कम मिल्क पाउडर से बर्फ़ी बनाएँगे और त्यौहार पर सभी खाएँगे। एकदम हलवाई स्टाइल में सुपर सॉफ्ट केसर बर्फ़ी। केसर बर्फ़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कटोरी में गरम दूध लिया है। इसमें कुछ केसर के धागे भिगोएँगे। दूध गरम है क्योंकि केसर अपना कलर और फ्लेवर जल्दी से दूध में छोड़ देगा। केसर वाले दूध को साइड में रखेंगे। अब लेंगे एक फ्राई पैन। इसमें मेजरमेंट वाले एक कप से एक कप डेसिकेटेड नारियल लेंगे। इसी कप से एक कप मिल्क पाउडर लेंगे और इसी कप से आधा कप से हल्की सी ज़्यादा चीनी लेंगे। इसी कप से पूरी मिठाई का मेजरमेंट करेंगे। अब इसी कप से एक कप मिल्क लेंगे। इसमें से कुछ मिल्क तो हमने केसर के लिए कर दिया था, बचा कुचा इसमें डाल देंगे। दूध हमने फुल फैट वाला लिया है। इसको पहले गर्म कर लिया था और ठंडा कर लिया है। इसमें ठंडा दूध ही मिक्स करेंगे, गर्म दूध मिक्स नहीं करेंगे। ठंडे दूध से मिल्क पाउडर में गांठें नहीं बनेंगी और जल्दी से मिक्स हो जाएगा। हम इसे तीन से चार मिनट तक मिक्स करेंगे, जिससे थोड़ी चीनी भी घुल जाएगी। ये दूध तो मिक्स हो गया है, केसर वाला दूध भी इसमें डाल देंगे और इसे भी मिक्स करेंगे। चीनी को हम आधी घुल जाने तक ऐसे ही चलाते रहेंगे। चीनी हमारी आधी सी तो इसमें घुल गई है। जैसे जैसे हम इसको चलाएँगे केसर का कलर इसमें उभर कर आएगा। अब इसे हम गैस पर रखेंगे। आप देख रहे हैं हमारे इसमें कलर आना स्टार्ट हो गया है, बिल्कुल येलो हो गई है। गैस पर रखेंगे, गैस का फ्लेम लो रखेंगे और चलाते हुए इसे पकाएँगे। जैसे ही थोड़ा गर्म होगा हमारी चीनी सारी घुल जाएगी, हमारा बैटर पतला हो जाएगा। बैटर हमारा हल्का सा गर्म हुआ है, उसी में केसर ने काफ़ी अच्छा कलर दे दिया है, वाइट से येलो हो गई है। आप सोच रहे होंगे कि इसकी बर्फ़ी कैसे बनेगी, पर जैसे जैसे ये पकेगा गाढ़ा होता जाएगा। त्यौहार पर वक्त कम होता है और सोचते हैं कि क्या मिठाई बनाएँ, तो ये सबसे सही मिठाई है। मिल्क पाउडर में फैट नहीं होता है, पर हमने जो डेसिकेटेड नारियल लिया है उसमें भी फैट है और दूध भी हमने फुल फैट वाला लिया है। इसकी वजह से इसमें घी की डालने की आवश्यकता नहीं है। हमारी केसर बर्फ़ी बिल्कुल परफेक्ट हलवाई जैसी बनेगी। इस बर्फ़ी को आप भी हंड्रेड परसेंट परफेक्टली बना पाएँगे। हमारा बैटर इस समय काफ़ी पतला दिख रहा है, पर जैसे जैसे पकेगा वैसे वैसे गाढ़ा होता चला जाएगा। इसको ज़्यादा पकाना नहीं होता है, ये जल्दी ही गाढ़ा हो जाता है। इसको छोड़ना भी नहीं है, इसको लगातार चलाते रहना है, नहीं तो ये पैन में चिपक सकता है। अब इसमें फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डालेंगे और मिक्स करते हुए पकाएँगे। आप देख रहे हैं हमारा बैटर गाढ़ा होने लग गया है। इसे ज़्यादा नहीं पकाना होता है, केवल पैन छोड़ने तक ही पकाना है। अब यह पैन छोड़ने लग गया है। अभी भी इसे दो से तीन मिनट तक ऐसे ही चलाते हुए पकाना है, क्योंकि अभी इसने पूरी तरह से पैन नहीं छोड़ा है, अभी थोड़ा नरम दिख रहा है। अब ये पैन छोड़ने लग गया है। इसी कंडीशन में गैस बंद कर देंगे, इससे ज़्यादा नहीं पकाएँगे। अब इसे जिस ट्रे में फैलाएँगे उसको हम तैयार कर लेते हैं। ब्रश की सहायता से ट्रे को घी से ग्रीस कर लेंगे और अब इसके ऊपर बटर पेपर लगाएँगे और बटर पेपर को भी हल्का सा ग्रीस कर लेंगे और इस पर केसर बर्फ़ी के बैटर को इस ट्रे में डालेंगे और स्पैचुला की सहायता से इसे चारों तरफ़ फैला देंगे। इसे ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, थोड़ा मोटा ही जमाएँगे। ऊपर से चिकना करेंगे। ये सेट हो गया है। अब इसे दो घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर रखेंगे। हमारी केसर बर्फ़ी जम गई है। हमने बटर पेपर लगाया था, इससे बर्फ़ी काफ़ी आसानी से निकल आई है। इसे अब काटेंगे। हम सिंपल बर्फ़ी की शेप में काटेंगे। आप अपनी पसंद के अनुसार शेप दे सकते हैं। अब इन्हें पिस्ता से गार्निश करेंगे और कुछ केसर के लच्छे भी लगाएँगे। अब इन्हें ट्रे में रखेंगे। आप देखिए हमारी बर्फ़ी बिल्कुल परफेक्ट बनी है और बहुत ही सॉफ्ट बनी है। मुँह में जाते ही गुलजाले वाली बनी है। मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ कितनी सॉफ्ट बनी है। आप बनाओगे तो सभी को बहुत पसंद आने वाली है। इसको बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, सिर्फ पंद्रह मिनट में बन जाती है। जब आपका त्यौहार के अलावा जब भी मन खाने का हो तो आप इसे बनाकर खा सकते हो। तो आप बनाइए और घर वालों को खिलाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।